Hello friends, I am Anil Aitan, आपके अपने यूट्यूब चैनल Anil aitan में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। इस वीडियो में आप समझेंगे magic tricks for dice. तो सबसे पहले हम समझते हैं कि डाइस जो है यानी पासा जो है वो कितने प्रकार का होता है। पासा होता है दो प्रकार का, एक होता है मानक पासा स्टैंडर्ड डाइस, दूसरा होता है सामान्य पासा नॉन स्टैंडर्ड डाइस। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि मानक पासा कौन सा होता है। तो फ्रेंड्स, हम सभी लूडो खेलते हैं तो एक डाइस का प्रयोग करते हैं। ये जो डाइस है ये क्या है, मानक पासा है। तो मानक पासा ये आपको इस कोने से आपको इसकी तीन फलकें दिखाई दे रही हैं। तो इस फलक पे फेस के ऊपर आपको वन दिखाई दे रहा है, तो वन के जो अपोजिट आएगा वो क्या आएगा, सिक्स आएगा। तो ऐसे ही आप देख लीजिए ये क्या है, फोर है, यहाँ पे फोर डॉट्स हैं, तो फोर के अपोजिट क्या आएगा, ये नंबर थ्री आएगा। तो इस प्रकार हम ये समझते हैं कि जो मानक पासा होता है इसके अपोजिट फेस का जो सम होता है वो सेवन होता है। यदि अपोजिट फेस जो होते हैं उनके अंकों का योग अगर सेवन हो तो वो एक मानक पासा होता है। और एक कोने से देखने पर इसके तीन फलक दिखाई देते हैं। तो आप देखिए इसमें क्या है, थ्री है और यहाँ क्या है, फाइव है, यहाँ क्या है, वन है। और इसमें जो इसके साथ लगते हुए फलक होते हैं, संलग्न जो फलक होते हैं, फेसेज होते हैं, इनका योग कभी भी साथ नहीं होता। जैसा हम देख रहे हैं यहाँ पे फाइव में अगर थ्री ऐड करें तो इक्वल टू कितना आ रहा है, एट आ रहा है, जो कि सेवन के इक्वल नहीं है। दूसरा देखिए वन प्लस थ्री करें तो हमारे पास फोर आ रहा है सम, जो कि सेवन के इक्वल नहीं है। फिर आप देखिए हमारे पास क्या, वन प्लस फाइव, वन और फाइव का जब हम योग करते हैं, सम करते हैं तो कितना आ रहा है, सिक्स, जो कि सेवन के इक्वल नहीं है। तो इस प्रकार हमने क्या समझा कि जो मानक पासा वो पासा होता है जिसके साथ लगते फलकों का योग सेवन नहीं होता, यानी सात नहीं होता। तो इसका मतलब ये कोई भी जो तीनों फलक हैं इन तीनों किसी भी दो फलकों का योग सम सात नहीं होता, तो ऐसा पासा मानक पासा कहलाता है। तो इनके अपोजिट जो फेस होते हैं उनके नंबरों का जो अंकों का योग होता है वो सात होता है। तो इससे हम क्या देखेंगे, जो थ्री के अपोजिट कौन सा आएगा, थ्री के अपोजिट जो अंक आएगा वो कितना आएगा, फोर आएगा। और फाइव के कितना आएगा, वन आए। फाइव जो है, फाइव जो है, फाइव के अपोजिट फेस के ऊपर कौन सा अंक आएगा, टू आएगा, दे रखा है। तो वन के अपोजिट फेस पे कौन सा अंक आएगा, सिक्स आएगा। तो इन सामान्य पासा यानी नॉन स्टैंडर्डाइज, नॉन स्टैंडर्डाइज और मानक जो स्टैंडर्डाइज के अंदर क्या अंतर होता है वो हम देखते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो स्टैंडर्डाइज होती है इसमें जो सात लगते फलकों का किसी के दो फलकों का योग सात नहीं होता, इसमें कम से कम किसी भी जो दो फलक होंगे उनके अंकों का योग यदि सात हो जाए, जैसे हम यहाँ देख रहे हैं फोर प्लस थ्री करें तो कितना होगा, सेवन हो गया। तो ये एक क्या है, मानक पासा नहीं है, ये कौन सा पासा है, ये समान सामान्य पासा है यानी नॉन स्टैंडर्ड डाइस है। तो ये हमारे पास क्या है, वन है, और वन में थ्री ऐड करें तो वन में थ्री ऐड करें तो कितना हो रहा है, फोर हो रहा है, लेकिन यहाँ तो सात नहीं हो रहा। तो इसका मतलब ये है किन्हीं दो फलकों का, किन्हीं दो फलकों का योग यदि सात हो जाता है तो वो क्या सा होगा, सामान्य पासा होगा। तो आइए क्वेश्चन होते हैं जब पासे की एक स्थिति दी हो, जब क्वेश्चन में केवल पासे की एक ही स्थिति दी हो तो इसके लिए क्या ट्रिक यूज होगी वो हम समझते हैं। तो हम देखते हैं कि ये पासा कैसा है। तो इसमें देखिए किसी भी साथ लगते फलकों के अंकों का योग जो है वो सात नहीं है। जैसे हम थ्री में सिक्स को ऐड करें तो कितना हो रहा है, नाइन हो रहा है, जो कि सेवन के इक्वल नहीं है। और टू में अगर हम थ्री ऐड करें तो कितना हो रहा है, फाइव हो रहा है, जो कि सेवन के इक्वल नहीं है। और सिक्स में यदि हम टू ऐड करें यानी इन दोनों को ऐड करें तो कितना हो रहा है, एट हो रहा है, जो कि सेवन के इक्वल नहीं है। तो इस प्रकार ये कौन सा पासा है, ये मानक पासा है। तो मानक पासा अगर दिया हुआ है तो इसके हम अपोजिट फेस के नंबर को फाइंड कर सकते हैं। जैसे टू है तो टू के अपोजिट फेस पे कौन सा नंबर आएगा, यानी विपरीत फलक पे कौन सा नंबर आएगा, वो कि इनके विपरीत फलकों के अंकों का योग कितना होता है, सेवन होता है। तो यहाँ पे कितना है, टू है, तो कितना आएगा, फाइव। और ये सिक्स दे रखा है तो सिक्स के अपोजिट फेस पे कितना आएगा, तो सिक्स में सिक्स को सेवन करने के लिए इसमें कितना ऐड करें, वन, तो इसका मतलब अपोजिट फेस पे कितना आएगा, वन। और थ्री के अपोजिट फेस पे कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो जब पासे की एक स्थिति दी हो और वो पासा मानक हो, मान उसको ज्ञात करने के बाद हमें पता चल जाए कि ये पासा मानक है, तो इसके विपरीत फलकों के अंकों का योग सात होता है। कोई भी अंक पूछा हो तो वो हम इसको ज्ञात कर सकते हैं। जब एक पासे की दो स्थितियां दी हो तो उसमें पहला है पार्ट कि जब एक पासे की दो स्थितियों में एक अंक या एक अक्षर या एक चिन्ह या एक रंग आदि समान है, तो ये एक पासे की दो स्थितियां दी गई है। इन दोनों स्थितियों में जो हमें अंक दिखाई दे रहे हैं फलकों के ऊपर वो कौन से हैं, three four five three two one है। तो इसके इनको हल करने की जो ट्रिक है, मैजिक ट्रिक है, वो मैं आपको बताता हूँ कि इन दोनों स्थितियों में देखने पर एक अंक कॉमन आ रहा है। क्या है, जब एक पासे की दो स्थितियों में एक अंक, एक अक्षर या एक चिन्ह या एक रंग आदि समान है तो उसके लिए क्या ट्रिक है। देखिए हमारे पास इसमें क्या है, थ्री और थ्री दोनों में कॉमन आ रहा है, तो इनको हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिखना है अंकों को। पहले एक जो पहली स्थिति है उसके अंकों को लिखना है। थ्री के बाद क्या आ गया, फोर, थ्री फोर, और फोर के बाद क्या आएगा? फाइव। तो फोर के बाद क्या आ गया? फाइव। ये जो फोर के फाइव के बाद थ्री जो है, ये फाइव के बाद थ्री आ गया हमारे पास। तो हमने इनको क्या लेना है? क्लॉकवाइज लेना है। हम इनको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी ले सकते हैं। जब हम एंटी क्लॉकवाइज में लेंगे तो दोनों को एंटी क्लॉकवाइज में लेना होगा। यदि हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ले रहे हैं तो इसके भी अंकों को हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेना है। अब इन दोनों स्थितियों में जो अंक कॉमन है वो कौन सा है? समान थ्री है, तो थ्री के नीचे थ्री लिख दीजिए। थ्री के बाद कौन सा आएगा? टू। थ्री के बाद टू आ गया, और टू के बाद क्या आएगा? वन। टू के बाद वन, और वन के बाद क्या है? थ्री। तो वन के बाद क्या है? थ्री हमारे पास है। ये तो सिर्फ इसको डायरेक्शन बताने के लिए आपको बताया गया है। तो अब यदि आपसे ये पूछा है कि एक पासे की जब दो स्थितियां दी गई है तो उसमें अंक फोर के विपरीत फलक पर कौन सा अंक आएगा, तो फोर के विपरीत कौन आएगा? टू आएगा। फोर के अपोजिट फेस पे जो अंक आएगा वो कितना आएगा? यानी टू आएगा। और यदि आपसे ये पूछा है कि अंक फाइव के विपरीत फलक के ऊपर कौन सा अंक आएगा, तो वो कितना आएगा? फाइव पे कितना आ रहा है? वन आ रहा है। और यदि इन जो ये हमारे पास एक पासे पर अंकित जो अंक अंक हैं सभी फलकों पे, यदि वो एक से लेकर छः तक अंक अंकित हैं तो थ्री के अपोजिट कौन सा हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। एक एग्जाम्पल है जिसमें एक पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और पासे के ऊपर जो जो फलक है इनके ऊपर सारे क्या है? कलर हैं। क्या दे रखे हैं? रंग दे रखे हैं। यहाँ पे सफ़ेद रंग है, यहाँ पे काला है, यहाँ पे हरा है, यहाँ हरा है, यहाँ लाल है, यहाँ क्या है? पीला है। अगर ऐसी स्थितियाँ ऐसी स्थिति दी है तो इसमें अगर आपसे ये पूछा जाए कि सफ़ेद रंग के जो है इसके अपोजिट जो हमारे विपरीत फलक है तो वो कौन सा रंग आएगा, तो जो हमने अब मैजिक ट्रिक सीखी है उसी का हम प्रयोग करेंगे। तो इसमें देखिए कि इसमें हरा जो है यहाँ पे क्या है, यहाँ हरा है, ये देखिए इसमें भी हरा है। ये एक ही रंग दोनों स्थितियों में कॉमन है। क्या है? दोनों में कॉमन है। तो इसको क्या लिखेंगे? सबसे पहले जो कॉमन रंग है वो हम यहाँ पे लिख देंगे सबसे पहले। और इसको हमने किस डायरेक्शन में चलना है? हमने चलना है इनको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है, जैसा मैंने अभी बताया। तो हरे के बाद क्या आ रहा है? काला। क्या आ गया? काला। और काला के बाद क्या आ रहा है? सफ़ेद। ये आ गया सफ़ेद, हमने यहाँ पे लिख दिया। और हमारे से ये पूछा है कि सफ़ेद रंग के विपरीत फलक पे कौन सा रंग आएगा, तो हरा। तो इसमें भी हरा है तो हरे के नीचे हरा रखिए। इसको भी हमने किस डायरेक्शन में चलना है? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है। तो देखिए हरा, हरे के नीचे हरा लिखेंगे हम, हरा। और उसके बाद हरे के बाद क्या आ रहा है? पीला, पीला।
और फिर क्या आ रहा है हमारे पास है लाल, क्या आ गया? लाल। तो अब देखिए हमारे से क्वेश्चन में पूछा गया था कि सफ़ेद रंग के विपरीत फलक पे कौन सा रंग आएगा, तो वो कौन सा आ गया? सफ़ेद रंग के लाल आ गया। यदि क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जाए कि काले रंग के विपरीत फलक पे कौन सा आएगा, तो वो कौन सा आ गया? पीला आ गया। तो इस एक इस मैजिक ट्रिक का प्रयोग करके इस प्रकार के सभी क्वेश्चनों को आप एग्जाम में हल कर सकते हैं। जब एक पासे की दो स्थितियां दी गई हो और उसमें दूसरा भाग क्या है कि जब एक पासे की दो स्थितियों में दो अंक, दो अक्षर या दो चिन्ह या दो रंग आदि समान हैं, तो उस समस्या को, इस प्रकार की समस्या को हम कौन सी मैजिक ट्रिक से हल करेंगे वो देखिए। तो हम यहाँ देख रहे हैं इस कोने पर पासे के देखने पर जो हमें तीन फलक दिखाई दे रहे हैं, इस पे अंक कौन से हैं? सिक्स है, थ्री है, यहाँ पे टू है। और इस कोने पर देखने से हमें अंक जो दिखाई दे रहे हैं फलकों पे टू, थ्री और फाइव है। तो इसमें हमारे पास क्या है, इसमें जो दो अंक हैं, ये देखो दो फलकों पर जो अंक हैं टू और थ्री, यहाँ भी क्या है टू और थ्री, ये क्या है दोनों में कॉमन है। तो हमारे पास सिक्स के अपोजिट कौन सा हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। तो इस प्रकार जो बच गए, जो फलक जो बाकी रह गया, वो अंक एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। या अंक हो, रंग हो, चिन्ह हो, कुछ भी हो, वो इसके अपोजिट होते हैं। अब हम एक और उदाहरण की सहायता से इसको और समझते हैं। हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। इस एग्जाम्पल में हमारे से पूछा है चिन्ह एट द रेट के विपरीत कौन सा चिन्ह होगा। हमने एट द रेट के विपरीत फलक पे चिन्ह निकालना है। तो हमारे पास जो पासे की दो स्थितियां दी गई है इसको हम देखते हैं। इसमें यहाँ पे एट द रेट, डॉलर और रुपीज़ है। हम इन दोनों स्थितियों में देख रहे हैं कि इसमें ये जो दो फलकों पर अंकित जो चिन्ह है ये क्या है, डॉलर और रुपीज़। इसमें भी क्या है, डॉलर और रुपीज़। ये दोनों क्या है, समान है। दो फलकों पर यदि समान है तो जो तीसरी जो फलक है वो इसके जो दिखाई दे रही तीसरी फलक है ये एक दूसरे क्या होगी, विपरीत होगी। तो इस प्रकार हमने मैजिक ट्रिक के प्रयोग करके और ये इस समस्या को हल किया। तो इस प्रकार के एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन को आप टू सेकंड में ये मैजिक ट्रिक का प्रयोग करके हल। क्वेश्चन एक पासे की दी गई चार स्थितियों में से पहले भाग में पूछा है अक्षर के के विपरीत कौन सा अक्षर होगा, दूसरे भाग में पूछा है अक्षर ई के विपरीत कौन सा अक्षर होगा। ये एक पासे के चार स्थितियां दे रखी हैं हमारे पास और इसमें पहले भाग में पूछा है कि के के विपरीत कौन सा अक्षर आएगा। तो हम देख रहे हैं कि के केवल हमारे पास है इस स्थिति के अंदर ही नज़र आ रहा है। तो अब इस एक और कहीं पर भी के नज़र नहीं आ रहा, तो अब कौन सी मैजिक ट्रिक लगेगी वो हमने देखनी है। अब इसमें क्या है, क्यू ई है। तो क्यू ई जो दो हमारे पास ये दो फलकों पर जो अक्षर अंकित है वो कहीं और किसी स्थिति में है, तो हम देख रहे हैं इसमें है, क्या है, इसमें भी क्यू और ई है। तो अब देखिए ये जो हमारे पास क्यू और ई जो है इसमें क्या आ गया, दोनों में क्या आ गया, कॉमन आ गया। तो पहले भाग का जो आंसर हो गया, इसका मतलब क्या है, के के विपरीत कौन सा अक्षर आएगा, पी आ जाएगा। तो इस प्रकार इस समस्या को हमने इस मैजिक ट्रिक का प्रयोग करके हल कर दिया। अब देखिए दूसरा है, अक्षर ई के विपरीत कौन सा अक्षर होगा। तो ई किसमें है, पहले में है, दूसरे में भी है, हम इसको एक बार ये कर देते हैं, दूसरे में भी है, तीसरे में भी आपको नज़र आ रहा है और चौथे में नहीं है। तो अब हम देखेंगे कि इसमें कौन सी मैजिक ट्रिक लगेगी। तो इसमें ई है, इसमें क्या है, सी पी है, इसमें ई है तो इसमें भी कॉमन नहीं है, तो इसमें पी क्यू ये भी कॉमन नहीं है, तो इसमें क्या है, एल पी क्यू है, और इसमें क्या सी ई पी है, तो इसमें क्या है, पी कॉमन है, इसमें भी क्या है, पी जो है, इन दोनों स्थितियों में जो है वो पी क्या है, कॉमन है। तो यदि ये कॉमन है तो इसमें जो मैजिक ट्रिक लगेगी, जो हमने सीखी थी कि इसको हमने किस डायरेक्शन में चलाना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमने इसको जो अक्षर अंकित हैं उनको लिखना है और फिर हम इस समस्या का हल कर सकते हैं। तो जो P common है, सब सबसे पहले उस P को लिखिए। P के बाद क्या लिखा जाएगा, E लिखा जाएगा, तो E को लिखेंगे हम, और E के बाद क्या लिखा जाएगा, C। वैसे हमें C के लिखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हमें E के ही अपोजिट निकालना है, लेकिन फिर भी अगर क्वेश्चन में C का पूछा जाए तो भी हम उसको ज्ञात कर सकते हैं। तो P, P के बाद क्या आ गया हमारे पास, पहले हम P के नीचे P लिखेंगे और P के बाद जब हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिख रहे हैं तो कौन सा आएगा, क्यू आएगा, और क्यू के बाद कौन सा आ गया, L आ गया। तो हमें हमारे से पूछा था कि E के विपरीत कौन सा अक्षर है, तो E के विपरीत कौन सा आ गया, क्यू आ गया। तो इस प्रकार हम इस समस्या को मैजिक ट्रिक का प्रयोग करके सेकंड में हल कर सकते हैं। और यदि C के विपरीत पूछा हो तो भी हम बता सकते हैं कि C के विपरीत कौन सा आएगा, L आएगा। मैजिक ट्रिक सीखते हैं कि जब हमारे पास ओपन डाइस दी हो, क्या दी हो, ओपन डाइस दी हो। ये एक ओपन डाइस दे रखी है जिसमें यहाँ पे जो फलकों के ऊपर अंक अंकित हैं, यहाँ पे वन टू फोर फाइव सिक्स और थ्री हैं। तो इसमें जब हम सीखने के लिए कि कौन सा फलक के, के विपरीत फलक कौन सी आएगी, उस पर अंक कौन सा होगा, तो इसमें क्या होता है, अल्टरनेट होती है, यानी एक को छोड़ करके एक होती है। तो एक के विपरीत कौन सा आता है, एक के विपरीत आता है फोर, यानी वन के विपरीत फोर आएगा। तो वन के अपोजिट कौन सा अंक आएगा, फोर आएगा। और टू के विपरीत कौन सा आएगा, फाइव आएगा। तो टू के विपरीत कौन सा आएगा, फाइव, यानी एक छोड़ के, अगर सीधी जो लाइन है इसमें एक छोड़ करके दूसरा एक के विपरीत होगा। अब हमारे पास कौन रह गया, थ्री, तो थ्री के विपरीत कौन सा आएगा हमारे पास, सिक्स आएगा। ये टू के विपरीत हमारे पास फाइव आया था और थ्री के जो है अपोजिट जो है वो कौन आएगा, सिक्स आएगा। तो इस प्रकार ओपन जो डाइस दे रखी हो तो उसके हम विपरीत फलकों पे अंक ज्ञात कर सकते हैं। देखिए मैं आपको इसे को एक ये मेरे पास है एक क्या है, ओपन डाइस दे रखी है। इसको मैं अब आपको क्लोज करके दिखाता हूँ कि ये देखिए यहाँ पे वन टू फोर फाइव सिक्स और थ्री देख रखे हैं। अब मैं इसको क्लोज करता हूँ तो देखिए, तो देखिए क्या बनेगा, ये एक क्या बन जाएगा, क्यूब, जो किसके जैसा है, ये एक डाइस के जैसा है। तो आप देख रहे हैं वन, वन के हमने अपोजिट कौन निकाला था, फोर, तो ये क्या है वन, तो वन के अपोजिट क्या आ रहा है, फोर। तो ये देखो सिक्स, ये क्या है थ्री, तो थ्री के अपोजिट कौन आ रहा है हमारे पास, सिक्स आ रहा है। ये देखिए थ्री के अपोजिट सिक्स आ गया। और फिर हमने बताया है कि टू के अपोजिट क्या आएगा, फाइव आएगा। तो अब देखिए ये हमारे पास अंक टू है, ये क्या है अंक हमारे पास टू है इस फलक पे, तो इसके अपोजिट फलक पे कौन सा हो जाएगा, ये क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो इस प्रकार जो हमारे पास ऐसी अगर ओपन डाइस दी गई है तो एक के अपोजिट हमारे पास फोर आएगा, थ्री के अपोजिट सिक्स आएगा और टू के अपोजिट फाइव आएगा। मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। ये एक एग्जांपल है जिसमें पासे की खुली यानी ओपन डाइस दी गई है। अब हमने इसको फोल्ड करके एक डाइस का रूप देना है, यानी पासा बनाना है, और देखना है कि ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से कौन सा पासा बनेगा, यानी कौन सा सही होगा। तो पहले हम देखते हैं कि कौन से जो अक्षर है वो किसके विपरीत आएगा। तो ए जो है, ए के विपरीत में यानी अपोजिट में कौन सा आएगा, डी आएगा। ए का कौन सा आ जाएगा, डी आ जाएगा। और बी का कौन सा आएगा, बी का कौन सा आ रहा है, ई आ रहा है। ये हमने अभी मैजिक ट्रिक सीखी है, उसी का हम प्रयोग कर रहे हैं। और सी के अपोजिट कौन सा आ जाएगा, एफ आ जाएगा। तो सी के अपोजिट है एफ। तो हमें मालूम है कि जो अपोजिट जो फलक होते हैं यानी जो विपरीत फलक होते हैं वो कभी भी साथ नहीं होते, वो बिल्कुल विपरीत होते हैं। तो ए के विपरीत यहाँ पे डी है, तो ए के साथ डी नहीं आ सकता, बी के साथ ई नहीं आ सकता और सी के साथ वाले फलक पे एफ नहीं आ सकता। तो इसी का प्रयोग करके हम देखेंगे कि कौन सा रूप इसमें सही है। तो इसमें देखिए ए के साथ क्या आ रहा है, डी आ रहा है, तो ए और डी तो अपोजिट फलक है यानी विपरीत फलक है, तो ये नहीं होगा इसका रूप जब इसको हम फोल्ड करके इसको पासा बनाएंगे। अब इसमें देखिए बी और ई है, तो ये भी एक दूसरे के अपोजिट हैं, अपोजिट फलक के ऊपर यानी फेस के ऊपर है, तो ये साथ नहीं आ सकते। ये भी क्या हो गया, गलत है ऑप्शन। फिर क्या सी एफ, तो इसमें भी देख रहे हैं हम सी और एफ जो है यहाँ पे साथ में दिए गए हैं फलक यानी फेसिस फेस, और ये जो है एक दूसरे के विपरीत हैं, तो ये भी नहीं होगा। तो इसको बिना देखे ही हम कह सकते हैं कि चौथा सही होगा, लेकिन यहाँ फिर भी हम चेक करेंगे। तो यहाँ क्या है बी डी सी, क्या है बी डी सी जो है ये क्या है, एक दूसरे के विपरीत नहीं है, ये साथ लगते हुए फलकों पे अंकित अक्षर हैं। तो इस प्रकार इस एग्जाम्पल में कौन सा ऑप्शन सही हुआ? फोर्थ ऑप्शन सही हुआ। एक पासे की खुली स्थिति दी गई है और इस पे अंकित किए गए हैं, अंक अंकित किए गए हैं। यहाँ पे फोर है, थ्री है, टू है, वन है, फाइव है, सिक्स है। तो ऐसी स्थिति में कौन सा अंक किसके विपरीत आएगा वो हम देखते हैं। तो उसके लिए मैजिक ट्रिक ये है कि एक को छोड़ दीजिए तो फोर के अपोजिट कौन सा आ जाएगा? टू आ जाएगा। फोर के अपोजिट कौन आएगा? टू आएगा। और थ्री के अपोजिट कौन आएगा? वन आएगा। थ्री के अपोजिट वन आएगा इसमें, यानी एक को हमने छोड़ना है। तो अब जो बच गए फेस कौन से बच गए? फाइव और सिक्स। ये तो फाइव के अपोजिट कौन आ जाएगा? सिक्स आ जाएगा। तो ये हमारे पास है, हमने इस प्रकार की जो कंडीशन दे रखी हो तो उसको फोल्ड करके हम एक पासा बना सकते हैं। ये देखिए मेरे पास एक ये क्यूबाइड है, उसी क्यूबाइड की कटिंग है, तो आप इसको क्यूब भी मान लीजिए। इसमें इसी स्थिति को दर्शाया गया है। यहाँ पे क्या फोर थ्री टू वन सिक्स और फाइव है। मैं अब इसको फोल्ड करके देखता हूँ कि क्या जो हमने निकाला है वो इसको सही मिलेगा। देखिए यहाँ पे कौन सा अंक आ रहा है आपको? टू आ रहा है। तो टू के अपोजिट कौन आ गया? फोर। ये देखिए टू के अपोजिट फोर है, तो ये हमारे पास कौन सा है? फाइव। फाइव के अपोजिट कौन आ रहा है? सिक्स आ रहा है। तो ये देखिए हमारे पास फाइव के अपोजिट सिक्स आ गया। अब वन और थ्री है, इसको हम चेक करते हैं। तो ये हमारे पास वन है और वन के अपोजिट कौन आ गया? थ्री आ गया। तो इस प्रकार हम ऐसे जो समस्याएं दी गई हो तो उसके अपोजिट अंक कौन सा आएगा, इस tricks की सहायता से हम उसको हल कर सकते हैं। आइए अब हम एक उदाहरण लेते हैं और एग्जाम में इस प्रकार की जो पोजीशन दी हो किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस उदाहरण की सहायता से हम समझते हैं। ये हमारे पास एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें एक पासे के प्रसारित रूप यानी खुली स्थिति दी गई है, जिसमें A B E F C D अंकित हैं। इसको फोल्ड करके यानी फोल्ड करेंगे तो कौन सा पासा बनेगा। तो ये जो चार स्थितियां दी गई है पासे में वो कौन सी स्थिति सही है वो हमने चेक करना है। तो अब हम देखेंगे कि ए के अपोजिट, ए के अपोजिट कौन सा आएगा, हमारे पास कौन ई आएगा। ए के अपोजिट ई आता है और यहाँ पे क्या बी के कौन सा आ जाएगा, बी के अपोजिट एफ आ गया। ये हमने अभी जो मैजिक ट्रिक सीखी है उसी का हम प्रयोग कर रहे हैं। और सी के अपोजिट कौन सा आ रहा है, डी, तो सी के अपोजिट कौन सा आ रहा है, डी आ रहा है। तो इसमें क्या ध्यान रखना होता है कि जो विपरीत फलकों पे अंकित अक्षर चिन्ह या जो भी अंक हैं वो कभी भी साथ लगते फलक पर नहीं आ सकते। तो इसमें क्या आ रहा है, डी सी ए है, तो इसमें देख रहे हो डी और सी जो है विपरीत फलक पर है यानी अपोजिट फेस पे है, और यहाँ क्या दे दिया एक साथ, तो ये गलत है, ये नहीं होगा ऑप्शन सही। ये एफ ए ई है, तो यहाँ ए और ई क्या है इसके अपोजिट है, तो ये इसमें सात फलकों पर दिया गया, तो ये भी इसका सही नहीं है। तो आगे देखिए सी ए बी, सी ए बी ये क्या है, सारे के सारे क्या है अपोजिट, ये ना तो ए बी के अपोजिट है ना बी सी के अपोजिट है, यानी इसका मतलब क्या हुआ, ये साथ लगते फलकों पर अंकित है। तो यह इसका ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। हमें चौथे को देखने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको टिक कर सकते हैं सीधा, लेकिन फिर भी हम जांच कर सकते हैं कि ये सही है या नहीं। तो देखिए ए एफ बी है, तो यहाँ पे क्या एफ और बी एक दूसरे के अपोजिट है, तो एफ क्या है इसके, एफ है वो बी के साथ दिया गया है, तो ये इसको फोल्ड करने पर ये स्थिति नहीं बनेगी, यानी ये नहीं बनेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ, सी ऑप्शन सही हुआ। अगर पासे की ऐसी खुली स्थिति दी हो और इसी स्थिति के अंदर कौन किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो हम एक साथ ही करते हैं। तो देखिए अगर ऐसी स्थिति दी हो तो कौन सा अंक किसके विपरीत आएगा, देखिए फोर के विपरीत टू आएगा, यानी इसके लिए मैजिक ट्रिक यही है कि एक को छोड़ करके दूसरे के विपरीत आता है, यानी अल्टरनेट आता है। तो फोर के अपोजिट कौन सा आ गया अंक, टू आ गया। अब इधर देखिए यहाँ भी क्या आएगा, एक को छोड़ करके दूसरा आएगा, तो क्या आएगा, एक के विपरीत कौन सा आएगा, सिक्स अंक आएगा। अब बच कौन गया है हमारे पास, फाइव और थ्री शेष रह गए, तो इसका मतलब थ्री के जो अपोजिट है वो कौन आएगा, फाइव आएगा। तो थ्री के अपोजिट कौन है, फाइव अंक है। अब क्वेश्चन ये हमारे से पूछा गया है कि ऐसी स्थिति के अंदर जो ऐसी ये खुला पासा दिया गया है, इसको फोल्ड करने पर इन चारों में से कौन सा पासा बनेगा। तो देखिए पहला क्या है, टू फाइव फोर है, तो यहाँ हम देख रहे हैं टू और फोर क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, और यहाँ क्या आ रहे हैं, सात संलग्न फलक में आ रहे हैं, तो ये पासे की स्थिति नहीं हो सकती। फिर देखिए हमारे पास ये क्या फोर वन थ्री है, तो हमारे पास फोर वन और थ्री ये क्या हैं, ये एक दूसरे तीनों जो हैं, ये ना तो फोर वन के अपोजिट है ना वन थ्री के अपोजिट है। इसका मतलब क्या हुआ, ये स्थिति बिल्कुल इसकी सही है, इसको फोल्ड करने पर ये ऐसा पासा बनेगा। अब हम वैसे तो यहाँ हम टिक कर सकते हैं, लेकिन आगे हम चेक करते हैं कि ये जो दिए गए हैं क्या वो सही है या गलत है। तो देखिए थ्री फाइव सिक्स है, तो थ्री के अपोजिट कौन है, फाइव है, यहाँ पे साथ में फलक पे दिए गए हैं तो ये भी नहीं होगा। इसमें क्या वन सिक्स और थ्री है हमारे पास, तो ये क्या है, वन और सिक्स एक दूसरे के अपोजिट है, तो ये भी नहीं होगा। तो राइट आंसर कौन सा होगा, बी ऑप्शन होगा। में इस प्रकार का खुला पासा आ जाता है, तो ऐसे प्रश्नों को हम एग्जाम में कैसे हल करेंगे, आइए अब हम इसको समझते हैं, मैजिक ट्रिक का प्रयोग करते हैं। तो देखिए मैंने बताया था आपको कि जो एक को छोड़ करके यानी अल्टरनेट जो नंबर होते हैं वो एक दूसरे के विपरीत होते हैं फलक। तो फाइव के अपोजिट कौन हो रहा है, यहाँ पे फोर हो रहा है, फाइव के अपोजिट कौन आएगा, फोर आएगा, यानी ये जो ये जो फलक हैं एक दूसरे क्या होंगे, विपरीत होंगे। और वन है, वन के अपोजिट कौन होगा हमारे पास, वन के अपोजिट बनेगा, कौन बनेगा? थ्री बनेगा। तो ये ये जो दोनों फलक हैं, यानी ये भी इधर से एक छोड़ करके दूसरा आ रहा है, तो ये विपरीत फलक हो गए। अब टू के अपोजिट क्या आएगा वो देखिए, टू के अपोजिट क्या बनेगा, तो अब यहाँ क्या है ए, इधर क्या है बी, तो हमारे पास जो ये क्या है, यदि ये ए है तो इसके सामने क्या आएगा, बी आएगा। और दूसरा क्या है, सी और डी है, तो देखिए यदि यहाँ पे सी आएगा तो इसका अपोजिट क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। तो ये जो पासे का जो फलक के ऊपर जो दिखाई देगा वो टू के अपोजिट होगा। तो अब हमने ये देखना है कि इसको फोल्ड करके यदि हम एक पासा बनाते हैं तो निम्न में से कौन सी स्थिति सही होगी। तो देखिए ए ऑप्शन में क्या दिया गया है, वन थ्री दिया गया है, जबकि वन और थ्री क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, तो ये इकट्ठे यानी एक साथ फलक पर नहीं आ सकते। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ऑप्शन गलत है। फिर क्या हमारे पास टू और फाइव, तो टू और फाइव तो एक दूसरे के साथ आ सकते हैं। अब देखिए तो फाइव के साथ हमारे पास यहाँ पे क्या है, फाइव के साथ क्या है ए, तो यहाँ फाइव के साथ क्या आ रहा है बी, और टू के साथ हमारे पास टू है, टू के तो बिल्कुल अपोजिट है ये सारे के सारे, तो ये तो ये ऑप्शन भी इसका बिल्कुल गलत है। अब देखिए वन थ्री फाइव, तो वन और थ्री के अपोजिट है, तो ये भी साथ लगते फलक पर नहीं आ सकता, ये ऑप्शन भी गलत है। तो हमारा चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है, बिना जांच किए भी हम इसको टिक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जांच करते हैं। यहाँ क्या वन और फोर है, तो वन और फोर तो अपोजिट नहीं है एक दूसरे के, तो इसका मतलब ये साथ वाले फलक पर आ सकते हैं, फेस पे आ सकते हैं। तो वन के साथ क्या आ रहा है, डी आ रहा है, तो यहाँ देखिए वन के साथ डी आ रहा है, बिल्कुल सही। तो फोर के साथ क्या आ रहा है, बी आ रहा है, तो फोर के साथ क्या है, बी है, तो हमारे पास ये चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। दोस्तों हमने इस वीडियो में डाइस से संबंधित सभी प्रकार की समस्याओं को हल करने की मैजिक ट्रिक सीखी। यदि ये आपको समझ में आए हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और आपके अपने यूट्यूब चैनल anil aitan को सब्सक्राइब कीजिए।